आज हम लोग चिकन अफगानी बनाने वाले हैं तो चलिए सुरू करते हैं तो अभी हम लोग मैरीनेशन के लिए मसाला प्रिपार करने वाले हैं तो आपको मैरीनेशन का सारे मसाले डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल चाएंगे बस आपको मिक्सी में डालना है और उसको अच्छे से फाइन पेस्ट बनाना है अफगानी चिकेन में क्रीम और दही यह मैंडेटीडी चीज होता है या प्लीज स्किप मत कीजिए नहीं तो बिल्कुल भी उसका टेस्ट नहीं आता है तो बहुत दोनों चीज अब ध्यान रखिए और उससे क्वांटिटी की हिसाब से आप डाल सकते हैं अभी मैंने एक किलो चिकन लिया है तो मैंने बस लेक पिस लिया है पर आप चाहे तो कौन सभी चिकन का पीसिस ले सकते हैं बस उसमें आपको थोड़ा कट लगाना है जाकि मसाला थोड़ा अंदर तक भी मैरिनेट हो जाए उसके बाद जो मसाला मैरिनेशन मसाला हम लोग पीसे थे उसको डालना है उसके बाद एक निम्बु चोड़ना है उसके बाद आपको थोड़ा ओल डाल के उसको अच्छे से मिला के घंटा और उपर मैर करते हो तो भी बहूत अअच्छा हुता है जितनादेर आप मैरिनेट करोगे उतना दिर यह चिकिन बहुत सौत और बहुत जूसी होगा एक पैन लेना है उसमें ओयल, घी, नहीं तो बटर आप कुछ भी डाल सकते हो नहीं तो आप कम्बाइन करके भी डाल सकते हो बहुत अच्छा टेस्ट आता है उसके बाद आपको मैलिनिटेड चिकन डालना है पर उसका मसाला मा डालिए बस चिकन का पीस डालिए थोड़ा हम लोग उसको दो साइड फ्राइ करेंगे गुल्डिन ब्राउन होने तक उसके बाद उसका मसाला उसमें डाल देंगे आप देख सकते हो अभी उसका दूसरा साइड गोल्डिन ब्राउन हो गया अभी हम लोग उसको पलट देंगे इस साइड भी थोड़ा गोल्डिन ब्राउन होने तक उसको फ्राइ करेंगे आप देख सकते हो अभी उसका दूसरा साइड गोल्डिन ब्राउन हो गया उसके बाद हम लोगी जो marinated masala था वो डाल देंगे और chicken को low flame में उसको अच्छे से पकने के लिए छोड़ देंगे आप अभी देख सकते हो कि मसाला कितना अच्छे से पक रहा है और chicken को low flame में उसको अच्छे से पकने के लिए छोड़ देंगे अभी आप देख सकते हो chicken पुरा अच्छे से बॉयल हो रहा है तो अभी हम लोग उसको थोड़ा पलट देंगे दूसरे साइड पलट करके उसको अच्छे से आपको पकाना है और अभी हम लोग गरम मसाला डालेंगे उसमें पर यह ऑप्शनल है अगर आपको अच्छा लगता है उसका smell और टेस्ट तो आप डाल सकते हो पर अगर डालोगे तो अच्छा लगेगा उसके बाद आपको एक मीडियम फ्लेम में उसको पूरा अच्छे से बॉइल करना है जब तक चिकन पूरा सौफ्ट ना हो जाए अभी आप देख सकते हो चिकन में पुरा ओयल सिपरेट हो गया है और चिकन अच्छे से पक गया है उसके बाद आप थोड़ा हरी मिर्ची और हरा धनिया यह थोड़ा आपको चॉप करके डालना है यह तो स्लीटर भी डाल सकते हो उसके बाद इस रेडी टु सर्व so guys please watch our videos subscribe like and comment thank you